आपके अदालत में अगला सा आपकी अदालत में बागेश्वर धाम के प्रमुक धिरेंद्र कृष्ण शास्त्री पर आरोप है कि ये अपने विरोधियों को धमकी देते हैं शात्य जी सुनाया कि विरोधियों को धंकी दे रहे थे आप लेकिन आज कल आपको भी धंकिया मिलने लगी है आपको भी लोग कहने कि जांग को खत्रा है यह कोई नई बात नहीं है इस भारत में जब जब भी सनातन की बात किसी ने पुरजोर तरीके से उठाई है तो उसको मिटाने के लिए और उसको डिगाने के लिए तरह तरह के स्वांग और शड़यंतर तरह तरह के प्रायोजित ढंक से उसको फसाने के उपाय किये गए है लेकिन सिर्पर सीता राम फिकर फिर क्या करना है और रही बात धमकी के तो सादू परमपरा में या हम अपनी गुरू परमपरा में कभी किसी को धमकी नहीं देते हैं हम सिर्फ यह कहते हैं काइदे में रहोगे तो फाइदे में रहोगे आपके लिए सुरक्षा की मांग करने के लिए आपके समर्थकुने जंतर मंतर पर प्रदर्शन किया उसका वीडियो मैंने देखा है और जो लोग वागेश्वर धाम के नाम पर प्रदर्शन कर रहे हैं वो कह रहे थे अब चाकू छोड़ो तलवारे रखो अब इन लोगो गो कियोंकि हम स्वयम यह कहते हैं कि जिन्दगी में याद रखना सनातन धर्म बो धर्म है जो अहिंसा का पुझार है और हम इनसा के पक्षधर नहीं क्योंकि हिंदू का अर्थी होता है जो हिंसा का दमन करें लेकिन आपने तो कुछ रियक्टी नहीं किया वो आपके स्पोक्स नहीं लगी और हमारी तरफ से कोई लोग नहीं गए आप चाहें तो मैं आपको वीडियो भेज दूँगा वो देख लीजिए पिल्कुल हम एक बार बोलेंगे उनको बेजिज़क बोलेंगे हम कभी इसके पक्षधर नहीं है हम भारत में बहुत प्रैम और बहुत ही अहिंसा पुर्वक जीवन के पक्षधर हैं इसलिए हमने हिंदू राष्ट की मांग किया है इतने अहिंसा के पक्षधर हैं आप आपने खुर भार का कि अब सब हिंदू अपने हाथ में हत्यार माला और भाला रखो यह तो हमारी देवीदेवताओं के भी हाथ में है प्रतेख देने का लाइसेंस है वो इसलिए आत्मरक्षा के लिए बाला रखो आ रहे हैं हमारी चंता नहीं न बंदूक लेने कि साब गरीब आदमी है जब आप इस तरह की बाते करते हैं तो फिर सवाल यह उठता है कि आपकी सुरक्षा के लिए टेक्सपेयर क्यों पैसा दे जनता क्यों पैसा दे आप इस तरह की बाते करेंगे भाला की बात करेंगे बंदूक की बात करेंगे गोली की बात करेंगे तो धंकी मिलेगी हाँ मिलेगी लेकर हमने कभी बंदोख की बात में की हमने भाला और माला की बात की और ही बात सुरक्षा की तो प्रतेक नागरिक की सुरक्षा करने की जिम्मेबारी भारत सरकार की है और हमें अपने इष्ट और भारत की सरकार पर भरोशा है, वरतमान सरकार पर भरोशा है, साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे, एक तो हमारा पहला भरोशा ही है, हमारे इष्ट हमारे हनुमान जी है, और हमारा ये धमकी नहीं है, और बार बार मरना नहीं एक बार बचना नहीं तो डरना किस बात का तो जब तक जीएंगे प्राण अगर जाते हों चले जाएं पर सनातन की चर्चा घर घर राम पहुंचाने की चर्चा नहीं हम छोड़ेंगे वो पचाव सुपाय को इपर लेगे कोई ना कोई डर तो है आप कहते हैं कि मैं अब बुल्डोजर खरीदने वाला हूं हिंदू एक हो जाओ पत्थर मारने वालों पर बुल्डोजर चलाओ ये भी हमारा अहिंसात्मक बयान है पूर्ण अहिंसात्मक बुल्डोजर कबसे अहिंसात्मक हो गया वाह ये कुवा लगो को मजा भी आता है। गुरू के परंपरा के अंसार हम सिर्फ एक बात बताते है। ये कैसे गुरू है जिनकी परंपरा में कभी भाला, कभी बुल्डोजर और फिर कहते हैं मैं इनसा की बास लिए ये भगवान राम के परंपरा है अच्छा भगवान राम के टाइम पर बुल्डोजर आते थे भगवान राम धनुसबान लिए ते अब थोड़ा टेक्नलोजी बढ़ गई है तो टेक्नलोजी के हिसाब से हमें भी बदलना चाहिए परिवर्तन प्रक्ति का नियुक्त करेंगे बुल्डोजर का आत्मरक्षा घर के बाहर रखेंगे कि देख भाई तू आनामत ये भी है भाई बंदूग जो इनके पास होते सिपाईयों के पास चलाते थ सकती ऐसी बाते जानते हैं मैंने किस से सुनी थी बहुत साल पहले भिंडरानवाले से ये कौन है भिंडरानवाले पंजाब में जो आतंगबाद पहला था उसके सिंबल थे हमने कभी बंदूग की बात ही बुल्डोजर की उनसे उनसे मैंने ये सवाल पूछा था उनसे मैंन लेकर जाने की जादत क्यों नहीं होती तो मैंने उनसे का यग्योपविस से क्या नुकसान किसी को हो सकता है तो उनने का नहीं इससे भी गला गोट के मारा जा सकता है मैंने का आप तो बंदूक की बात करें तो उन्होंने यही कह था कि सिपाईयों के हाथ में भी तो बंदूख होती है वो भी आत्मरक्षा के लिए तो ऐसी बातें जो लोग गुरू परंपरा के लोग हो उनको नहीं कहनी चाहिए आपकी दिश्टी से कह सकते हैं लेकिन हमें लगता है कि आत्मरक्षा के लिए सबको जरूरी हो बरतमान समय में आवर्शक है और बुल्डोजर की बात अगर कहें तो बुल्डोजर का पूर्ण अहिंसात्मक ब्यान है और किसी ब्यक्ती से अगर आप जोड रहें तो वो उसका निजमत है हमारा मत बंदूख की तरफ है तो सनातन धर्म का अमत है सत्य, अइंसा, दया, खमा, दान, जब तप मारकाट की बात तो नहिं करता बिर्टा भी यह बीर्टा का प्रतीख है बुल्डोजर बुल्डोजर चाय भी मंगवादो साब हम चाय की बड़ी आदब पानी और चाय दोनों भीज़ा जाए वैसे तो संतों को चाय पसंद नहीं आती है लेकिन आपके बारे में जितना मैं रिसर्च की हूँ मुझे पता चला है आपको चाय बहुत पसंद है क्या ये सही है? जी बहुत सही बात है कौन सी चाय पसंद करते है अदरक बाली चाय और हमारे दादा गुरू जी को बहुत प्री है इस चाय से हमारी याद जूडी हुई है दादा गुरू से हम दो भाई है बैसे तो परताव चाचा के मिलाकर के दस भाई है और हम जब दादा गुरुजी के पास जाते थे तो सब ऐसी बैठते थे, तो दादा गुरुजी बहुत सिद्ध महापुरुष, बहुत कम बोलते थे, महापुरुष थे, तो वो चाय पीते थे, तो अपनी जूठी चाय, यह जो नरेली है, इसकी आधी चाय हमको देते थे, हम हमारे जीवन में हमें ये लगा कि ये नालायक से बोलने लायक गुरू की इस प्रशाद के कारण बनाए और प्रतेक इसके पीछे एक और रहस है प्रतेक बालक को अपनी परंप्रा को छोड़ना नहीं चाहिए चाहिए किसी भी लेबल पर पहुंच जाए साइध ये भी शूत जहां से हुई गुरू से शुरू जिसका जीवन हुआ उसे कुछ भूलना नहीं चाहिए इसलिए हम भूले नहीं ये साइध हमें लगता कि हमारी अच्छी आदत है चाय बुरी आदत है छमा कीजिए युबानों से प्रात्ना है मत पीना हम नहीं रुकेंगे और हमारे दादा गुरू ने तो श्लोक भी बनाया है कहो तो सुनाओ चाय पर श्लोक आपने नहीं सुना होगा केटली गर्ब संभूतम सक्करपत्ती मिश्रतम कप मध्धे बराजते देवी ओम चाय चंड़काई नमो नमा और केबल इतना ही नहीं है चाय और चाह दोनों जिन्दगी में बहन जरूरी है चाह हमारे लिए जरूरी है क्योंकि हमें लगता कि चाह से गुरू की याद आती है और जिससे ईशुर की याद आए वो बुरी चीज भी अच्छी है और चाह परमात्मा को पाने की चाह भी जिन्दगी में बहूत जरूरी है जिसके अंदर ईश्र को पाने की चाह होती वो आदमी भी नमबर एक का होता चाहे पैसों से आनों में आती रही, चाहे आनों से रुपिया बनाती रही, चाहे रुपियों से नोट बुनाती रही, चाहे नोटों से कोठी चुनाती रही, चाहे कोठी में मोटर मंगाती रही, चाहे मोटर से होटल में जाती रही, चाहे होटल में बोतल खुलाती रही, चा शाह क्या क्या ना करती अब एक ही चाह हमको चाहिए यहको का है अब आप ये मत कहिना कि ये डायलोग बाजी है क्योंकि हम आपकी आपकी अदालत में यह कहने हमारा कोई भी बयान डाइलोक नहीं है हमारा प्रतेक बयान हमारे युवाओं को और भारत को जगाने का है मैं तो सोच रहा था कि आपको पहले से पता होगा कि मैं क्या पूछने वाला हूँ सायद यह जो चाय आप पी पीते हैं इससे एनरजी आती है उर्जा आती है शत्ती मिलती है लगबग गुरू की याद आती है और देखो चाय पीना देखो सच बात यह है कि चाय पीना ठीक नहीं चाय हानी का रख भूख मारती है लेकिन हम 24 गंटे में 18 गंटे सेवा करते हैं लगबग 17 गंटे गदी पे बैठते बोलते हैं भूख लगेगी तो नीद आएगे नीद को मारने का एक बहुत अच्छा उपाय है चाय पीलेंगे भूख हम तो हम ज़्यादा समाज सेवा कर पाते हैं हमें ऐसा लगता है पर डॉक्टर ही भासा में यह ठीक नहीं यह सिर्फ समाज सेवा के काम आती है या फिर जैसे शारुख खान की फिल्म पठान को आपने क्रिटिसाइज किया वो भी चाय का असर था चाय कोई नसा नहीं है लेकिन अगर आप उसकी बात करें तो हमने सिर्फ सनातन की बात की कि हमारे सनातन पर भगवारंगी बेशरम क्यों बार बार एक फिल्म 1987 के लगभग आई थी संतोसी माता की फिल्म आने के बाद लोगों की भावना इतनी द्रन होगी कि सुक्रवार को टमाटर निवू बिखना कम हो गये और अगर आप सनातन के खिलाप कोई मूवी बनाओ तो Shouldnya बार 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 हमारी संस्कृति हमारे सनातन और हमारे भगवान राम को टार्गेट पातन को टार्गेट किया गया है। Chapman Indy डेश तिरंगे का देश है और तिरंगे में तीनो रंग है बिलकुल है और सब रंगों का सभान Flex it हम呢 हें अच्छा तो भाham Barry home to Aven worked ut ये इस तरह की जो माँगे करते ना उसी पर मुझे आपती है। आप कहते हैं ये भारत राष्ट हylon, हिंडूराष्ट बने, बेजिजक बने, हिंडूराष्ट बनेगा, ये जाती बात, हम जाती बात के खिलाव हैं। कब तक गालियां जाती बात के नाम पर, कब तक राजनें तेक रोटियां सेकी जाएंगी, ये बंद करो अब, कब तक जाती बात के नाम पर बोटिन लेंगे, आप ये बंद करो, भारत को हिंदू राष्ट बनाओ, सामाजिक समरस्ता होगी, सम्मे समानता होगी, स्वहाद्रत होगी ना पत्थर गलेंगे ना राम चरित मानस जलेगी ना राम की उपर कोई चिपणी होगी हिंदू राष्ट होगा तो राम राज जा जाएगा भारत विश्व गुरू है जास्टल जी जो देश है न ये भारत के सम्विधान से चलता है वो सम्विधान जो बाबा साब अमबीट करने बनाया था खमाकी जी हम उसके आधर करते हैं हमारे पूर्वजों ने सुईकार किया वो सम्विधान कहता है ये धर्म निर्पेक्ष राज्य है इसमें रिलीजन के नाम से इसको देश नहीं बनाया जा सकता सम्विधान का प्रथम प्रष्ट ही भगवान राम के चित्र से प्रारंब होता है सम्विधान का प्रथम प्रष्ट जिस देश का सम्विधान भगवान राम से प्रारंब हो तो क्या वो हिंदू राष्ट तो राम राज नहीं हो सकता है वही सम्विधान जो भगवान राम के प्रिश्चे शुरू होता है वही सम्विधान कहता है कि भारत एक धर्म निर्पेक्ष राज़े है हमने इसा सुना है पढ़ा नहीं है पूछना नहीं पंथ निर्पेक्ष का है धर्म निर्पेक्ष नहीं होते जैसे हमारे परोस में पाकिस्तान धर्म के आधार पर बना. उसका क्या हाल है ये आप देख रहे हैं? लोगों के पास खाने को रोटी नहीं है. आतंगबाद चर्म सीमा पर है. जब इसलाम के नाम पर देश बनेगा, धर्म के नाम पर बनेगा तो यह होगा बिल्कुल बात सही है आपकी, लेकिन हम आपको बता देए बाकी सब पंथ हैं, धर्म सिर्फ सनात है सुप्रीम कोर्ट के सामने ये मामला आया था सुप्रीम कोट ने क्या का था एक्जेक वर्ड मैं आगको बताता हूँ सुप्रीम कोट ने का कि भारत जैसे धर्म निर्पेक्ष देश में धर्म के आधार पर घ्रणा फैलाने की लोगों को बाटने की गुंजाईश नहीं है जी शुप्रिम कोट का हमारी तरफ से आधर है लेकिन भारत हिंदू राष्ट था है बस घोषणा की जरूरत है देखें आप रंग के नाम पर फिल्मों का विरोध करते हैं आपने कहा कि ये फिल्म नहीं चलने देंगे हम सरफ सनातन के विरोधियों का विरोध करते हैं कोई रंग से कोई व्यक्ति से किसी संप्रदाय से हमारा कोई विरोध नहीं सनातन के विरोधी से हमारा विरोध है वो किसी भी ब्रादरी या समुदाय या समाच का चाय भली क्यों आपको ये भी समय ना होगा, जिस फिल्म का आप इतना विरोध कर रहे थे, जिसको आप कह रहे थे कि लोग देखने ना जाएं, उसको करणों ने देखा और वो लोग सुपर हिट फिल्म हुई हो नहीं भी चाहिए, हमने सुना सुधार भी किया है और सुधार करके कोई करे, तो फिल्मों से हमारा कोई विरोध नहीं है, क्योंकि वो एकला है, और कला के परती हमारा सम्मान है लेकिन आप तो बार बार कभी आप अमिर खान की फिल्म का जिखर करते हैं क्योंकि वो पीके वाली मूवी बना करके भगवान को गाल पर चिपका करके संकर जी को बातरूम में बंद करता है तो क्या ये सही है जिसके प्रती हमारी आस्ता है लाखों लोग कहेंगे इस बात को सुनने के बाद जिनके प्रती हमारी आस्ता है उनके साथ ऐसा मजाब किया जाए भगवान के साथ खिलवार किया जाए क्या ये सही है और उसकी बात बोलना अगर बिरोध है तो हम मरते दम तक बिरोध करें शास्ति जी मुझे कभी-कभी लगता है कि चोकि आपकी उम्र कम है जैसे आप भिंडरान वाले को नहीं जानते ऐसे ही फिल्मों का इत्यास भी आप नहीं जानते एक फिल्म आई थी बैजू बावरा उसमें भजन था मन तड़पत हरी दर्शन को आज जो सबसे हिट था इसे लिखा शेकिल बनायूनी ने म्यूजिक दिया नौशाद ने गाया मुझे रफी ने हम आपको बहुत बिनमरता पूरवक कहें कि हम किसी भी समुदाय की बिरोधी नहीं है पुना हम कहते हैं हम रहीम को मानने वाले हम सेख मुबारक के साथ मित्रता ने भाने वाले यह आपको समझने की ज़रूत है यह मलिक मुहमब जैसी और रस्खान का देश है जहां पर उन्होंने भगवान का गुनगान किया हमने कभी बिरोध नहीं किया सम्मान किया रस्खान के पद गाए रस्खान के परती हमारा आदर है और भारत में सामाजिक सुहादर था बनी रही यह हमारी मांग है और क्या यह नाजाएज मांग है जिन आमिर खान का जिकर कर रहे हैं उन्होंने जब लगान फिल्म बनाई उस फिल्म में जो भजन था जावे दक्तर ने लिखा और रहमान ने उसका म्यूजिक दिया जी तो उसके परती सम्मान है हमने सुना नहीं है अभी तक उस फिल्म को देखा नहीं है पर उसके परती हमारा सम्मान है उसके परती हमारे कोई अगर वीडियो के लिए बिरोध का मिले तो दिखाई द्धमकिया देने की दुकान खोल लिए अगर किसी को यह धमकी लगती है तो उसे लगना चाहिए क्योंकि प्रतेक भारती नागरिक को बोलने का अधिकार है और हमें भी बोलने का अधिकार है 222 58 क्योंकि हमारा जन्म सनातन के लिए हुआ हमारा जीवन सनातन के लिए है और हम मरेंगे भी सनातन बोलने परापती नहीं है धमकी देने परापती है हम धमकी नहीं देते हैं हम सिर्फ यह कहते हैं काइदे में रहो तो फाइदे में रहो यह भारत राम का देश है हम काइदा सिखाते हैं और गुरु का काम है कायता, सिखाना, धमकी नहीं, गुरु क्या डाट करके धमकी देता है, गुरु धमकी, अगर कुमार मठका बनाता है, तो भीतर से हाथ भी तो लगाता है, हम तो गुरु परमपरा के हैं, तो गुरु के नाते हम समझाते हैं, माई डियर मेरे प्यारे, सना टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर